Gharelu Upay में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूं दिवाली पर सिर्फ यह एक मंत्र देगा मनचाही समृद्धि। वह कौन सा मंत्र है आप सभी को अपनी अपनी राशि के अनुसार मैं बता दूंगा। केवल वही एक मंत्र अपने राशि के अनुसार अगर आप जाप करेंगे, अगर आपके पास पूजा करने का समय नहीं है, उस मंत्र को ही केवल अगर आप दिवाली के दिन जाप करेंगे तो महालक्ष्मी प्रसन्न होकर आपको मनचाही समृद्धि देंगी। अगर आप जानना चाहते हैं तो हमारे वीडियो को अंत तक देखते रहें। दीपोत्सव, दीप पर्व, दीपावली या दिवाली, इन खूबसूरत नामों के साथ ही त्यौहार की उमंग और खुशियां छलकने लगती हैं। इसी दिन महालक्ष्मी को प्रसन्न करने के प्रयत्न किए जाते हैं। आइए जानते हैं राशि के अनुसार कौन सा मंत्र है आपके लिए शुभ। अगर बड़ी पूजा ना कर सके तो सिर्फ यह राशि मंत्र ही देगा आपको मनचाही समृद्धि। जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा ये कौन सा मंत्र है, आपको अपने अपने राशि के अनुसार इसको चुनना है और दिवाली के समय जब आप पूजा करेंगे तो अपने अपने मंत्र का 108 बार, कम से कम 108 बार जाप करेंगे। अगर आप इसका जाप करते हैं तो आपको मनचाही समृद्धि मिलेंगी। माँ लक्ष्मी आपको खुश होकर मनचाही समृद्धि की प्राप्ति करेंगी। तो आप अपना अपना राशि के अनुसार अपना अपना मंत्र चुन लेंगे और इसका जाप करेंगे। और दोस्तों, मैं आपको एक एक करके इन सभी मंत्रों का, राशि के अनुसार सभी मंत्रों का प्रोनाउंशिएट भी करके या उसको पढ़कर भी बता देता हूँ, ताकि आपको प्रोनाउंशिएट करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। आते हैं पहले मेष राशि में। मेष राशि का जो मंत्र है पीताम्बराय नमः। मिथुन राशि का जो मंत्र है पुष्टय नमः। सिंह राशि का जो मंत्र है मेघाय नमः। तुला राशि का जो मंत्र है श्रद्धाय नमः। धनु राशि का जो मंत्र है लक्ष्मय नमः। कुंभ राशि का जो मंत्र है योग लक्ष्मय नमः। वृषभ राशि का जो मंत्र है दुंग दुर्गय नमः। कर्क राशि का जो मंत्र है श्रद्धाय नमः। कन्या राशि का जो मंत्र है श्रीय नमः। वृश्चिक राशि का जो मंत्र है सरस्वत्य नमः। मकर राशि का जो मंत्र है श्री श्री मात्रे नमः। मीन राशि का जो मंत्र है महाकाल्याय नमः। तो आप भी अपने अपने राशि के अनुसार अपना अपना मंत्र दिवाली के दिन जब पूजा करेंगे तो इसका 108 बार जाप जरूर करें ताकि आपको भी मनचाही समृद्धि मिल सके। आशा करता हूँ कि आप भी अपना अपना मंत्र जान गए होंगे कि कौन से मंत्र को आप जपें और आपको मनचाही समृद्धि मिल सके। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। शेयर इसलिए करें ताकि आपके जैसे जो लोग इंटरेस्टेड हैं अपना मंत्र जानने के लिए, जिनको पूजा करने के लिए समय नहीं मिलता है और केवल एक मंत्र से मनचाही समृद्धि पाना चाहते हैं, तो उन तक भी ये चीज़ें पहुँचे। इसलिए आप अपने वीडियो को शेयर करें और अपने दोस्तों या अपने परिवारजनों तक यह वीडियो पहुँचाएँ और इसे वीडियो को लाइक करें। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड मन में कोई भी सवाल या सुझाव आ रहा है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें। और दोस्तों, हमारा यूट्यूब चैनल Gharelu Upay तुरंत सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आगे भी चलकर ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ या ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो प्राप्त होते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।